यमस्कार बहुत स्वागत है आपका 36 गर राउंड अप केस बुलिटर में मैं हूँ आपके साथ रितु ग्यानवानी 36 गर से राजसभा उमीद्वार की घुशना कर दी गई है राजा देविंद्र प्रताप सिंग बीजेपी उमीद्वार होंगे महराजा चक्रधर सिंग के प्रपोतर हैं राजा देविंद्र प्रताप सीम साई के करीबी भी माने जाते हैं राजा देविंद्र प्रताप और पाटा गया है। बड़ा फैसला बड़ा फेर बदल क्यों आखिर। राजा चक्रदर संगीत मरबग्य के रूप में जाने जाते रहे हैं। और आज भी उनी के नाम से राइगड में चक्रदर संगीत समारो का एक अंतराशी स्तर का आयोजन होता है। उनके प्रवपद्र है और अभी लैलूंगा जो विधान सभा छेतर हैं। चेतरों में जीला पंचायत सदस के रूप में निर्वाचित हुए हैं। और लंबे समय से बीजेपी में कारी करता के रूप में लंबे समय तक करते रहे हैं। इनके पीता जी हैं शुरेंद्र कुमार जी वो भी राजसभा के सांसद रहे हैं। और राजनीती से गहरा तालूख है, गहरा नाता है। और यह कहा जा सकता है कि राइगर में राजसभा के जो उमिद्वार को लेकरे उनका जो चैयन किया गया है बीजेपी की ओर से, आपसी का जो नाम है वो राज सवा सांसत के लिए जो नामिरेट किया गया है जे ठीक ये बड़ा फैसला कहीं बीजेपी ने जो किया है यूगल इस बड़े फैसले को किस तरह से देखा जाए क्योंकि कई बार हम देखते हैं ऐसे नाम चौंकाने वाले सामरी आते हैं लगाता की चुनाओं में बीजेपी ऐसे नए चेहरे को उतार करके एक बाजी मारी और जो कॉंग्रेस की जीत पर जो जीत की दावा कर रहे थी उस पे पानी फेर दिया ठीक उसी तरह से अगर हम देखे तो बीजेपी के जो चैन होता है एकदम बिल्कुल आप्रयाशित होता है हाला की नामों की उम्मीद तो बिल्कुल नहीं थी लेकिन चुकि राज परिवार से चुड़ा हुआ है काफी उनकी सक्रीता रही है तो ऐसे में यह नाम जो बीजेपी ने आगे बढ़ाया है राजी सवा सांसत के लिए तो यह चौकाने वाले नाम जरूर है लेकिन यह है कि पा जो बीजेपी ने किये हैं आने वाले समय को देखते हुए आने वाले चुनावों को देखते हुए यह बड़ा फैसला हम बीजेपी का मान सकते हैं बिल्कुल आप सही कह रही है जिस तरह से लगातार उनकी दावेदारी है जो राइगर्ण लोग सभा से लेकर के वो लगातार की मान रहते उम्मीद ये थी उनके जो समर्थक थे आसपास के जो जानकार थे वो यही कह रहते कि हो सकता है कि लोग सभा चुना में उन्हें उम्म दारी सामने आई है और नामिनेट किया गया है तो एक बड़ा फैसला कहा सकता है चोकाने वाले फैसला है और ऐसे में छोटे कारी करताओं को इस तरह से साध करके आगे बढ़ा करके बीजेपी ने जो विधान सभा में जिस तरह से मैसेज दिया है अब जो राजी सभा के जो बना करें जो मैसेज देना चाहरी है तो यह इस पस्ट है कि बीजेपी में छोटे बड़े कारी करता नहीं जो जो तै हो जाता है नाम जो सर्व सम्मती से उन नाम को आगे बढ़ा दिया जाता है तो एक बड़ा फैसला है आने वाले चुनावों को लेकर के मैसेज भी है कि क कई ना कई और जो नए नाम होंगे उन्हें मैदान में उतारा जाएगा चुनावों को देखते हुए अलग कि देखने वाली बात होगी कि कितना लंबा बतलाव यहां पर और हमें बीजेपी में देखने को मिलता है 36 गड़ बीजेपी में विलाल बहुत शुक्रिया यूग कर दोएथ और हमें वाली।